My dear friends, आपने जीवन में ये कभी ना कभी अवश्य सुना होगा कि रिश्ते बनाने तो बहुत आसान हैं, लेकिन निभाने बहुत मुश्किल है। यह सच है दोस्तों, मगर ऐसा क्यों है? क्या कभी आपने सोचा? आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से यह बताने वाला हूं कि क्या है रिश्तों का विज्ञान, क्यों नहीं निभते रिश्ते दूर तक। इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको ऐसे पांच सीक्रेट जिनको जानकर न केवल आप रिश्ते बना पाएंगे बल्कि लंबे समय तक रिश्तों को निभा भी पाएंगे। बस बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ आखिर तक और स्वयं निर्णय लें कि आपको रिश्तों को निभाने के लिए कौन सी सीक्रेट की ज्यादा जरूरत है, कहां मिस करते हैं आप रिश्तों को। तो आइए जानते हैं रिश्तों के ये पांच secrets. Number one, communication must be meaningful. दोस्तों, कम्युनिकेशन की अगर कोई बैकबोन है तो वो है लिसनिंग। मैं अक्सर ये बात कहता हूं कि बातचीत में व्यवहार रिश्तों का आधार। बातचीत करते हुए एक दूसरे को बहुत ध्यान से सुने, एक को सुनने के बाद ही दूसरा बोले तो बातचीत कहलाती है सार्थक। सुनने के बाद बोलेंगे तो आपकी बातचीत भी अपना महत्व बनाएगी, वरना बहुत इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट थॉट भी हो जाएगा मीनिंगलेस, इंपॉर्टेंट विचार भी हो जाएंगे निरर्थक। नंबर टू दोस्तों, don't argue, be agree. बातचीत को विचारों के आदान प्रदान का माध्यम बनाएं। A meaningful discussion, not a debate. याद रखें, लॉजिक से, तर्क से, वितर्क से आपको कोई बैटल नहीं मिलने वाला। ध्यान रहे, यदि आप लॉजिक से जीतकर आप अपनी बात मनवाने में सफल भी हो जाते हैं तो आप कहीं ना कहीं दूसरे के मन में अपनी रिस्पेक्ट लूज करते हैं। सदैव याद रखें, बहस करे तहस नहस, इसलिए हमेशा बातचीत में बहस से बचने का प्रयास करें दोस्तों। नंबर थ्री दोस्तों, नेवर क्लोज the communication. यदि आप रिश्तों को लंबे समय तक निभाना चाहते हैं तो कभी भी बातचीत करना बंद न करें। रिश्तों के न निभ पाने में या यूं कहे ब्रेकअप हो जाने में, भले ही हस्बैंड वाइफ का रिश्ता हो, भले ही फादर सन का रिश्ता हो या फ्रेंडशिप का हो, कभी बातचीत करना बिल्कुल बंद न करें। और यदि फेस टू फेस मिलने का मौका ना भी मिले तो सोशल मीडिया में चैट जारी रखें। लाइक और कमेंट करना कभी भी बंद न करें, एटलीस्ट इसमें कंसिस्टेंसी बनाकर रखें। दोस्तों, रिश्ते मिलने जुलने का ही नाम है। लगातार मिलते रहने से दोस्तों को भी लोग भाई समझने लगते हैं और ना मिलने से भाई भी हो जाते हैं अजनबी से। इसलिए किसी भी तरह से रिश्तों में कंसिस्टेंसी, कंटिन्यूटी अवश्य बनाए रखें। सोशल मीडिया का पॉजिटिव उपयोग करें। नंबर फोर दोस्तों, Expectations must be replaced by acceptance. दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि एक्सपेक्टेशंस यानी उम्मीदें ही दुख का कारण होती हैं और रिश्तों को दीमक की तरह खा जाती हैं एक्सपेक्टेशंस। लेकिन मैं आज आपको एक्सपेक्टेशंस की गहराई के बारे में केवल एक बात बताना चाहता हूं। सोचें कि एक्सपेक्टेशंस कुछ भी नहीं सिवा डोमिनेशन के। दूसरों को अपने ढंग से चलाने की इच्छा ही एक्सपेक्टेशंस है। सोचें, क्या हमारी अपनी सांस हमारी इच्छा से चलती है? क्या हमारा अपना बर्थ अपनी इच्छा से होता है? मृत्यु की तो बात ही छोड़ दो, कब और कैसे होगी इस पर आपकी इच्छा चलती है क्या? और अपनी सांस, अपना जन्म, अपनी मृत्यु और अपना शरीर अपनी इच्छा से यदि नहीं चलते तो दूसरे हमारी इच्छा से कैसे चल सकते हैं? ये सोचकर एक्सपेक्टेशंस को छोड़ दें। प्रत्येक व्यक्ति का नेचर यूनिक क्रिएशन माने और एक्सेप्ट करें इसे। Replace expectations with acceptance. जो जैसा है वो बेहतरीन है, इसे एक्सेप्ट करें। और अगर आप समझते हैं कि किसी को कुछ कहना, कुछ समझाना बहुत जरूरी भी है, तो सीधा आईना ना दिखाकर थोड़ा ट्विस्ट कर सकते हैं। कभी कभी स्ट्रेट पोस्चर कभी कभी समझ में नहीं आता और साइड पोस्चर दिखा के काम चलाएं और एक्सेप्टेंस को अपनी पर्सनालिटी का हिस्सा बनाएं। और दोस्तों, यदि आपको कभी रिश्तों में कोई गैप महसूस हो या रिश्ते टूट गए हो, ब्रेकअप महसूस करते हो, तो यह एक्सपेक्ट बिल्कुल ना करें कि सामने वाला आपसे कुछ पूछेगा। आप स्वयं ही गैप के, ब्रेकअप के या किसी मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण पूछने की पहल करें, बजाय आप अपने मन ही मन में सोचते रहें। दोस्तों, don't assume but start asking the reasons and not expect other will ask. और दोस्तों, last is number fifth, cooperate the people. दोस्तों, मैंने बातचीत को रिश्तों का आधार कहा, लेकिन केवल बातों से ही काम नहीं चलता, यह भी आपने सुना होगा। कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप कीजिए, लेकिन रिश्तों को निभाने के लिए साथ साथ अपनी एबिलिटीज के अनुसार लोगों को कोऑपरेट करने की विल भी डेवलप कीजिए। कम से कम जो लोग आड़े वक्त में आपके साथ खड़े हुए हों, आपके काम आए हों, उनके साथ बिना किसी कैलकुलेशन के, बिना किसी जोड़ भाग के उनके साथ खड़े होने की किसी भी अपॉर्चुनिटी को मिस कभी मत कीजिए दोस्तों।
बिजनेस रिलेशंस की कैलकुलेशन की तरह अकाउंट निल मत कीजिए। रिलेशंस को मजबूत करने के लिए गिविंग की हैबिट अडॉप्ट कीजिए। कुछ एक्स्ट्रा करने की अपनी हैबिट बनाकर कोऑपरेशन को अपना एटीट्यूड बनाइए। अपनाइए इन पांच सीक्रेट्स को कम्युनिकेशन में और जानिए रिश्तों का विज्ञान और निभाएं रिश्ते जीवन भर, और फिर देखिए कैसे बनते हैं आप रिश्तों के बेताज बादशाह। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, उन दोस्तों से शेयर कीजिए जो जिंदगी में रिश्तों को महत्व देना चाहते हैं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Take care, thank you very much.